हेलो वीवर्स, आज मैंने ग्यारहवीं के फातेह दिलाए हैं तो मैंने आशान मलीदा बनाया है तो इसे कैसे बनाया है तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ढाई गिलास सूजी ली है, ये गेहूँ की सूजी है। तो यहाँ पर ढाई गिलास ली है, उसमें डाल देंगे नमक और चार से पाँच चम्मच घी डाल देंगे। देसी घी है ये तो इसमें मैंने डाल दिया है घी। इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका आटा लगा लेंगे टाइट सा, जैसे रोटी का भिगाते वैसा नहीं भिगाना है, एकदम टाइट भिगाना है। तो उससे मलीदा बहुत ही अच्छा बनता है, चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं बनता है। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने आटा लगा दिया है, इस तरह से टाइट होना चाहिए आटा। अब प्लेटफॉर्म साफ करके मैं यहाँ पर आ, रोटी बनाऊंगी। तो यहाँ पर रोटी जो होती है ना, वैसी रोटी नहीं बनाएंगे, मोटी बनाएंगे, थोड़ी सामान्य रोटी से मोटी बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए रोटी बना दी है मैंने। चलेंगे अभी इसे सेकने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर मैंने गैस पर एक तवा रख दिया, उसमें डाल देंगे रोटी। रोटी को दोनों साइड से सेक लेंगे। यहाँ पर देखिए एक साइड से हो चुकी है, दूसरे साइड से भी सेक लेंगे। सेक कर मैंने यहाँ पर इसके टुकड़े रख टुकड़े कर दिए हैं। तो यहाँ पर मैंने पीसेस में सक, तोड़ दिया था। ये गरम गरम ही अच्छा मलीदा बनता है, ठंडा होने के बाद में मलीदा अच्छ, बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने हाथों से क्रश कर दिया है। तो अभी इसे मिक्सर पर पीस लेंगे। तो यहाँ पर मिक्सर पॉट में हम डाल देंगे मलीदा, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। तो यहाँ पर इसका मलीदा बना लेंगे। यहाँ पर देखिए मलीदा बना दिया है मैंने, बहुत ही खिला खिला बना है, चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं बना है। यहाँ पर एक बड़े से बर्तन में परात में डाल देंगे। इसमें डाल देंगे जिस गिलास से मैंने सूजी ली है ना, तो उसी गिलास से शक्कर ले लेंगे। मतलब ढाई गिलास को मैंने एक गिलास शक्कर ली है। तो आप मीठा कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम छः चम्मच घी डाल देंगे, आप उससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, शक्कर में मलीदा अच्छी तरह मिक्स कर देना है। अब इसमें डाल देंगे मेवे, मनपसंद मेवे डालेंगे, जो आपके पास अवेलेबल है वो डाल देंगे। काजू, बादाम और किशमिश डाली है मैंने, और नारियल कद्दूकस किया हुआ डाला है मैंने। यहाँ पर देखिए मनपसंद मेवे डालेंगे। तो यहाँ पर मेवे डाल दिए हैं मैंने, अभी कर देंगे इसे अच्छी तरह मिक्स। यहाँ पर देखिए मलीदा अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। इसमें डाल देंगे नारियल कद्दूकस किया हुआ। इसमें डाल देंगे भुनी हुई सौंफ। इससे तो बहुत ही बढ़िया लगता है मलीदा। तो मैंने दो चम्मच डाली है सौंफ। यहाँ पर इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे रख देंगे साइड में। अभी हम आसान बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चावल को धोकर कपड़े पे सुखा लिया था एक से डेढ़ घंटा। और यहाँ पर हम चावल को पीस लेंगे। चावल एकदम सूख चुके हैं। तो अभी जो पॉट में मैंने इलायची पीसी थी ना, उसमें थोड़ी सी इलायची रख दी है, उसमें हम चावल पीसेंगे। चावल दो बैचेस में पीसेंगे। तो यहाँ पर देखिए, इसे पीसना है और छानते जाना है। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है, छन्नी लगा दी है। इसमें ये पीसे हुए चावल डाल देंगे और इसे छान लेना है। एकदम महीन पीसना है, पीसते जाना है और छानते जाना है। ऐसा प्रोसेस पाँच छः बार करना है। यहाँ पर देखिए, इस तरह से हम ये वाला और जो चलने में है वो चावल हम पीस लेंगे और फिर से तो यहाँ पर देखिए सारा चावल मैंने पीस दिया है और इतना बचा है तो ये मैं रख दूँगी, इसे बिल्कुल भी नहीं पीसूँगी। तो यहाँ पर मिक्सर में हम, उसी मिक्सर में हम सवा ग्लास हमने चावल लिए थे तो आधा ग्लास हम शक्कर लेंगे। शक्कर यहाँ पर पीस चुकी है, हम इसमें चावल के आटे में डाल देंगे। यहाँ पर शक्कर डाल दी है मैंने तो यहाँ पर अब डाल देंगे घी। घी मैंने दो चम्मच लिया है, आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए शक्कर मिक्स कर दी है, अब डाल देंगे घी। घी भी मिक्स कर देंगे हाथों से अच्छी तरह। इसमें डाल देंगे मेवे। मेवे में हमने काजू किशमिश बादाम डाला है, नारियल का बुरा डाला है और चारोड़ी डाली है और इलायची पाउडर तो हमने चावल में पीसा है। अब इसे हम पानी का छिड़का देकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर देखिए मेवे मिक्स कर लेंगे और पानी का छिड़का दे देंगे। आ, पानी से भिगाना नहीं है, सिर्फ पानी का छिड़का देना है। इस तरह से आप पानी की जगह दूध भी ले सकते हैं। यहाँ पर इसे मिक्स करने के बाद में तुरंत में लड्डू नहीं बनाना है क्योंकि बन ही नहीं पाते हैं। तो इसे ऐसे देखिए बन ही नहीं पाते हैं। तो यहाँ पर इसे हम अच्छे से मिक्स करके ढक के रखेंगे। इस तरह से ऐसे रख रख देना है दस मिनट के लिए और फिर लड्डू बनाना है। तो यहाँ पर देखिए दस मिनट हो चुके हैं तो अब लड्डू बनेंगे। क्योंकि शक्कर मेल्ट नहीं हुई थी तो इसलिए वो लड्डू नहीं बन पाए। तो यहाँ पर देखिए हम वो बर्तन ले लेंगे मलीदा का।
इस पर रख देंगे लड्डू। इस तरह से सारे बना लेना है छोटे बड़े आकार में। तो यहाँ पर मैंने।
सारे लड्डू बना दिए हैं। तो यहाँ पर मैं इसी तरह अपने घर में फातिहा का बर्तन निकालती हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।